नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी शुभचिंतक वीना शर्मा। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। 12 दिसंबर सोमवार को है पुष्य नक्षत्र, यानी कि सभी नक्षत्रों का राजा, इसे राजा कहा जाता है। और इसके देवता जो हैं वो बृहस्पति हैं, भगवान विष्णु यानी कि, और इसके जो स्वामी हैं वो शनि हैं। तो इसलिए इस नक्षत्र को सबसे सर्वोत्तम और सबसे श्रेष्ठ माना जाता है। किसी भी कार्य को शुभारंभ करने के लिए, किसी भी कार्य की का उद्घाटन करने के लिए, किसी भी कार्य की अच्छी शुरुआत करने के लिए, जिस कार्य को आप पूरी तरह से बढ़ोतरी चाहते हैं, जिस कार्य में जिस कार्य में आप चाहते हैं कि उसमें सफलता मिले, उसको अगर इस नक्षत्र में शुरू कर लिया जाए तो बहुत ही अचूक फलदायी होता है, उसके रिजल्ट तुरंत मिलते हैं। जैसे कि अगर विवाह में देरी हो रही है, विवाह नहीं हो पा रहा है, आप बहुत सारे उपाय कर रहे हैं लेकिन फिर भी उपाय सफल नहीं हो पा रहे हैं, तो ये एक ऐसा मौका आया है, साल का आखिरी पुष्य नक्षत्र है, तो आप इस दिन एक ऐसा अचूक उपाय आपको बताऊंगी जिसको करने से आपके तुरंत विवाह योग बनेंगे, क्योंकि ये दिन है ही इतना शुभ। इस दिन में बहुत सारे लोग बहुत सारे शुभ कार्य करेंगे, अपनी अपनी समस्याओं को लेकर बहुत सारे उपाय करेंगे। तो इस दिन आप सब शुभ कार्य कर सकते हैं, शुरू कर सकते हैं, लेकिन विवाह नहीं कर सकते इस दिन। इसको ब्रह्मा जी का श्राप है इस नक्षत्र को, इसलिए विवाह नहीं होता। लेकिन विवाह से रिलेटेड आप उपाय अवश्य कर सकते हैं इस दिन, जो कि सौ परसेंट नहीं कई सौ परसेंट आपको रिजल्ट देने वाले हैं। आपको जो उपाय बताने वाली हूँ बहुत ही अचूक उपाय है, बहुत ही ऐसी कीमती चीज़ एक बताने वाली हूँ जो आप सब जानते भी हैं लेकिन उसकी कीमत नहीं जानते कि वो सोने चांदी से भी ज़्यादा महंगी है। वो चीज़ ऐसी है जो सोने चांदी से भी ज़्यादा महंगी है। मैं कहूँगी कि इस उपाय को चाहे माँ कर लें चाहे बच्चे कर लें, लेकिन उनका रोल दोनों का अलग अलग होगा, बच्चों का और माँ का, कि रोल क्या हो सकता है। ये सोने चांदी से भी कीमती चीज़ जो है इसको किस तरह से प्रयोग में लेना है ताकि आपके एक ही दिन में, ये जो साल का जा रहा है पुष्य नक्षत्र है ना, इसी दिन में ही एक दिन में आपके विवाह योग बनेंगे और तुरंत आपके विवाह शादी तय हो जाएगी। देखिए, बहुत बार बच्चों को ये कहा जाता है जब उनका विवाह योग नहीं बनता तो आप आ, कोई रतन पहनिए, कोई नग पहनिए, तो उस दिन ये कहा जाता है कि वो हो सकता है नग और रतन जो है वो हर किसी के बस की बात नहीं होती, क्योंकि पहले वाला ज़माना गया जब पाँच सौ हज़ार रुपये में, दो सौ चार सौ में कोई नग आ जाता था। आजकल नग बहुत महंगे हैं, बहुत ही कीमती नग हैं जो आप कोई अफोर्ड कर सकता है, कोई नहीं कर सकता। तो उसी के बराबर की एक चीज़ ऐसी जो आपको बहुत आसानी से फ्री में मिल जाएगी और आप उसका प्रयोग अपने विवाह शादी के लिए कर सकते हैं, बेटे बेटियाँ कर सकते हैं। और अगर माँ करेगी उस चीज़ का प्रयोग तो फिर कैसे करेगी? देखिए, सबसे पहले मैं आपको कहूँगी इस दिन सुबह जब आप इस उपाय को करें सबसे पहले सुबह जल्दी उठें, उठ के माँ को ये उपाय कर लेना है सुबह में, दोपहर से पहले पहले कर लें नक्षत्र, इस नक्षत्र के दिन। वैसे आपको ध्यान होगा कि ये नक्षत्र कब से कब तक लग रहा है। ये 11 दिसंबर 2022 की रात को आठ बजकर छत्तीस मिनट पर लग रहा है पुष्य नक्षत्र, और जिसका समापन होगा 12 दिसंबर को 2022 को ग्यारह बजकर छत्तीस मिनट पर ये इसका समापन हो जाएगा। तो आप क्या करिएगा, सुबह दोपहर से पहले पहले इस उपाय को कर लीजिएगा। आप क्या करिएगा कि एक लोटा जल का ले लीजिएगा साथ में, और लीजिएगा एक सिक्का, और लीजिएगा एक सुपारी। और अगर सुपारी घर पर उस वक्त ना हो तो चिंता मत करिएगा, उसकी जगह थोड़े से चावल के दाने ले लीजिएगा। और चावल के दाने के साथ ही आपको लेना है एक भोग, यानी कि कोई एक मीठी चीज़ लेनी है जो भी हो आपके पास। जैसे मैं सजेशन करूँगी गुड़ अक्सर हमारे घर में होता है किचन में, गुड़ ले लीजिएगा, मिश्री हो सकती है तो मिश्री ले लीजिएगा, बताशा हो तो बताशा ले लीजिएगा, कोई भी एक मीठी चीज़ थोड़ी सी ले लीजिएगा। और आपको सबसे पहले जाना है जहाँ बाहर में या आपके घर में भी लगा हुआ हो ना, तो भी कहते हैं कि ये जो देवीय पौधे होते हैं, जो वनस्पति होती है, देवीय वनस्पति होती है, जिसको हम पूजनीय मानते हैं, उनको बिना उनकी परमिशन के नहीं लेना चाहिए। आपको केले के पेड़ के पास जाना होगा, ये लोटा जल अर्पित करना होगा, आपको सुपारी और सिक्का वहाँ अर्पित करना होगा, और उसके साथ ही आपको मीठा भोग जो लेके जाएंगे वो अर्पित करके फिर आप विनती प्रार्थना करेंगे भगवान गुरु से कि हे विष्णुदेव, मैं आपको माँ लेके आएगी या बेटे बेटियाँ खुद लेने जाएं, परमिशन लें कि मैं आपको अपने विवाह की कामना पूर्ति के लिए आपकी जड़ का एक छोटा सा टुकड़ा लेके जा रहा हूँ। तने के पास से छोटा सा टुकड़ा इसकी जड़ का, केले की जड़ का आप निकाल लीजिएगा। निकालने के बाद जड़ के टुकड़े को आप नमस्कार करिएगा और क्षमा मांगिएगा। मांगने के बाद फिर इसको घर लेके आइएगा। ये केले की जड़ का टुकड़ा जो छोटा सा है, इसको घर लाके इसको शुद्ध जल से, गंगा जल से धो के और पूजा घर में रखिएगा। ये माँ कर सकती है, बच्चे कर सकते हैं। इसको पूजा घर में रखने के बाद आप इसकी एक छोटा सा पीला कपड़ा लीजिएगा, उस पर रखिएगा अपने पूजा घर में। और रखने के बाद इसको धूप दीप दिखाइएगा, इसको हल्दी का तिलक लगाइएगा। और इसको लगाने के बाद अब दो तरीके बता रही हूँ आगे, मम्मी लोगों के करने के भी, मम्मी और पापा के करने के भी और बच्चों के करने के भी। अब दोनों आप सुन लें कि किस तरह से करना है। अगर तो बच्चे मानते हैं इस बात को तो आप इसको पीले धागे में, पीले कपड़े में जो छोटा सा ये टुकड़ा लपेट कर और पीले धागे के साथ इसको बच्चों के बाजू पर बांधना है। ये आप ना समझें कि गुरु बृहस्पति देव लड़कियों के लिए ही विवाह के लिए ज़रूरी हैं, लड़कों के लिए भी ज़रूरी हैं, क्योंकि गुरु भगवान के बिना आपका दाम्पत्य जीवन नहीं बनता और शुक्रदेव के बिना आपके दाम्पत्य में मिठास नहीं आती। तो इसलिए लड़के भी और लड़कियां भी पुखराज की जगह ये काम करेगा। आप जानते हैं पुखराज पहनने के बाद कई बार उसके साइड इफ़ेक्ट हो जाते हैं, वो कई बार दोष भी देने लगता है, लेकिन ये वनस्पति ऐसी है, ये देवीय पौधा ऐसा है, इसकी जड़ इतनी चमत्कारी है कि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं, आपको फ़ायदा नहीं तो इसका नुकसान भी नहीं, जबकि वो रत्न अगर आप पहन लेते हैं तो आपको नुकसान करते हैं। और बच्चे अपनी बाजू पर बांध लें, लड़कियां अपने बाएं पर और लड़के अपने दाएं बाजू पर बांधें इसको। और और ताबीज़ में पहनना चाहें तो चांदी के ताबीज़ में पहन लें इसको। और अगर बच्चे नहीं पहनना चाहते तो फिर मदर मम्मी लोग एक काम करें कि इसको आप, आपके घर में तुलसी जी गमला है ना, इस पीले पोटली बंधी हुई पीले धागे से तुलसी जी की टहनी पर बांध दीजिएगा। और अब मम्मी करेगी रोज़ पूजा, जल अर्पित करेगी, रोज़ाना धूप दीप दिखाएगी और रोज़ाना वहाँ पर विनती प्रार्थना करेगी। जितना बच्चों के बांध पर बांधा हुआ ये उपाय काम करेगा ना, उतना ही वहाँ पर पूजा करने से मम्मी की प्रार्थना से भी ये काम करेगा और तुरंत विवाह योग बनेंगे। एक ही दिन का ही है ये, इसको तैयार करके रख लें, जब विवाह हो जाए तो पानी में प्रवाहित कर दें। इसको ज़रूर करिएगा काम को, छोटा सा काम है। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट बॉक्स में जय गुरुदेव अवश्य लिखें। Thanks for watching.